असलाम लेकुम दोस्तों मेरा नाम है मुहम्मद उस्मान अशर्फ और मैं आपके साथ आधिर हूँ सिटी स्मार्ट इलेक्ट्रोनिक्स गुजावलर से आज हम हायर की LED का रिव्यू करेंगे आपके लिए जो के S6 Pro सीरीज है और यह जो टीवी है यह साउंड बार के साथ आता है और यह मैटल फ्रेम में है यह जो LED हम आज इसका रिव्यू करेंगे 65 इंचिस साइज में है और इसका जो मॉडल है 65 S6 UG's का मॉडल है या S6 Pro भी से कहते हैं तो चलने चलते हैं इसके फीचर्स की तरफ यह एक Android TV है जो के Android 11 VN के साथ आ रहा है और यह एक Artificial Intelligence TV है बलब AI TV भी से कहते हैं वो इसलिए कहते हैं कि यह आपकी voice commands और different इसे आप commands दे सकते हैं आगे चलके मैं आपको बताता हूं कौन कौन सी applications इसमें built-in है यह जो model है यह bezel-less है यह इसमें frame नहीं है यह इसका frame बहुत minimum size का है फिर यह Dolby Vision और Dolby Atmos के साथ आता है इसमेंस के आपको इस TV में cinematic experience मिलेगा जैसे कि आप movie देखते हैं cinema में नेर टुइट यह आपको experience देगा sound में और picture में भी यह HQ LED TV है जो के इसके जो colors है वो बहुत ज़्यादा depth में है मतलब आपकी जो picture है वो आपको बहुत ज़्यादा depth में दिखाएगा यह जो TV है यह 4K technology के साथ है 4K technology और 4K HDR के साथ है मतलब इसके जो pixel है वो 3840 x 2160 और इसकी जो depth है जो sharpness है वो बहुत ज़्यादा SDR की वज़े से यह जो TV है इसमें M.E.M.C. technology है M.E.M.C. technology क्या है इसको कहते है motion estimation and motion compensation यह सेंस करती है LED जैसे अब आपकी कोई TV में fast moving car है तो यह उसके motions को sense करेगी और उसको smooth करेगी आपके लिए उसके बाद यह micro dimming के साथ है जैसे आपने कमरे की light आफ कर दी तो यह इसके जो tiny pixels है वो अपनी brightness और अपनी sharpness को उसके मताबग के adjust करेंगी यह micro dimming यह जो TV है इसमें HDMI 2.1 की port है और एक USB input की भी port है यह DBX TV है मतलब इसमें surround sound आपको आपको आएगा जिसको virtual sound भी कहते है मतलब जो इसका sound भी आपको बिल्कुल एक 3D sound की तरह नजर आएगा सुनने को मिलेगा फिर यह Google Assistant TV है मतलब इसमें आप Hey Google और इससे कोई भी आपने Google पे कोई भी चीज सर्च करनी है या download करनी है तो Google आपकी बाते सुनेगा और मानेगा फिर इसी के साथ ही आगे मेंचन करते है hands-free voice control मतलब इस LED के अंदर भी hands-free voice control है मतलब आपने LED की voice आप करनी है डाउन करनी है यह channel change करना है तो आप इसे voice command दे सकते हैं फिर यह Android devices IoT Hub यह क्या चीज है यह basically linked हा higher matrix के साथ मतलब आपकी जितनी भी Android devices है और वह higher की है तो यह आपस पर interconnected होंगी cloud पर मतलब higher cloud पर उसके बाद यह Google Play Store इसमें आता है वो मैंने आपको शुरूर में बताया है यह Android TV है और इसमें जो services आपको provide करता है वो Google करता है और इसमें वो Google Play Store से आपको applications मिलेंगी यह जो TV है इसके अंदर built-in chromecast है built-in chromecast क्या चीज़ है कि आप अपने mobile की और अपने laptop की screen wirelessly share कर सकते हैं और इसके अंदर Bluetooth 5.1 wiring के साथ है it means कि जो आप mobile sharing करेंगे या जो आप अपने laptop की sharing करेंगे और वो बहुत smooth हो जाएगी 5.1 की वज़े से यह इसमें एक plus point है higher matrix हो यह जो आपके घर में जितनी भी higher की चीज़े है higher की wifi वाली fridge है washing machine है LED है तो आपस में interconnected हो जाएगी आप एक अपने mobile से इन सारी चीज़ों को control कर सकते हैं तो यह जो TV है S6 Pro Series यह दो sizes में आ रहा है एक 55 में और एक 65 में 55 वाले की price जो है वो 138,900 है इसमें discount हो जाएगा जब आप market में आते हैं और 65 inches की price है यह जिसका हम review कर रहे हैं यह 65 inches है इसकी price है 167,900 तो दोस्तो यह धाज का review जिसमें हमने आपके लिए S6 Pro Series का review किया जो के higher के latest model है और यह बाकी जितने भी brands हैं उनको एक tough time देने वाला है तो अमीद है यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और बहुत ज़्यादा informative लगी होगी इसी के साथ हम इजाज़त दें अपना बहुत सारा ख्यारा कियेगा अलाँ